60 वर्षों से नहरी पानी की बाट जो रहे बुटाना के किसानों ने लगाई गुहार गाव बुटाना खेतलान के खेतों में फसल के अंदर सिचाई के लिए पानी की सुविदा नहीं है लगबग 1700 एकर फसल में पानी देने के लिए आसपास कोई भी नहरिया रजवाह का पानी नहीं लगता खेतों में रजवाह बनाने वसिचाई के लिए पानी की सुविदा मुहिया करवाने की मांग को लेकर सभी किसान सोनीबत रोड पर स्थित सिचाई विभाग के कारियाल में इकत्रित हुए और सिचाई विभाग के कारिकारी अभियंता से मिले किसानों ने कहा कि पिछली बरोदा हलके की रैली गोहाना में हुई थी उस रैली में मुख्य मंत्री ने भी रजवाहा बनाने का आश्वासन दिया था आश्वासन को लगबग देड साल हो चुका है और अजवाहा बनाने के लिए कोई भी प्रक्रियाश शुरू नहीं हुई है हमारा खेते 60 एक जमीन हमारे पास और जबके उसमों कभी 63 के बाद से पानी नहीं आ रहा है सनूनी सो 63 के बाद पानी नहीं आ रहा है 14 गंते हैं सारे के सारे आगे वाले बाद हैं और वैसे 200-300 आदिनी जो हैं वो भी अमारे साथ हैं 200-300 गर हैं फेमिली हैं वो हमारे साथ हैं वो भी ब्राणी हैं सब तो कुल गाव में कितने एकड़ जमीन ऐसे जम पानी नहीं मिल रहा सही है जब से पान नहीं आ रहा है तो कैसे काम चलाया जा रहा है तो थोड़ी बादी बादी दूर से लिया है उसमें खर्चे महारा ज्यादा हो जाए सभी किसान शुकरवार को सिचाई विबाग के कारेकारी अभियंता से मिलने पहुंचे उनकी अनुपस्तिती में उनके रीडर महेंदर सिंग रोहिला ने रजवाहा बनाने के लिए सेहमती पत्र मांगे और उनके बयान भी दर्च किये गए मैं तो आपार इडरा बयान लिखने आखा गाम है एक्चन कहा का कि तो आज आप में क्या करे हैं कि अच्छ ठीक तो आगे बेज़ाए इनकी तुम्हाँ जाए इनकी पूच्छ आइ जाप आप आप